पवित्र शिरिमत भागवत गीता मंगल प्रबचाँ प्रमातमान ने कबीर जीन आकर हमें ये मारक बताया कि जैसे तुम लकडी फूकते हो उसमें पर्दूसन साथ बराबर होता है और इसमें पर्दूसन नाम मातर साथ होता है रुई का पर्दूसन नहीं बन पाता घी डाले जाओ और जलाए जाओ एक दुस्टे ग्राम रुई से आप दस क्वेंटल – 100 क्वेंटल घी को सुआ कर सकते हो, हो न कर सकते हो पर दूसन तो नाम मातर भी नहीं है और क्ववल घीगी कोलावं हमें के वाई यू मंदल में मिलता है तो प्रमातनुमा की इस त्रीके को हमने अपनायर यह हवण हम करते क्यों लिए एक यग है हमने पांट यग करनी है या पांट यग संपन होती है जैसे आप जी आदान करते हैं उनका सामुवी कलाब होता है उसमें से आप पाठ भी करवाते हो तो यहां तो पैसा है बन्नारे में लगता है यह धर्म यग हो रही है यह उपर शैड बना रहा है अप अंके चालए यह धर्म यग हो रही है एक यग है धर्म की दूसरी यग है ज्धान यहां आकर बगवान याद आता दूसरी बात याद निया थी यह ध्धान यग होगी बगवान के चर्णों में उसकी याद बनी रहना ये ध्यान येग है और तीसरी एक हवन की यहां जितने भी पाट सल रहे हैं परतेग प्राणी की है परतेग विक्ती की अलग-अलग जोतियां जलाई जाती है तीन दिन तक अखंड चलेंगी और एक तीन दिन के प्रोसीजर में पूरे समागमा है लगवग एक किलो घी एक जोतिय का सवा हो जाता है अप्रोक्सिमेटली और फिर भी यहां दिन रात हवन हम अलग से भी एक जोतिया जलागा छोड़ जैते घी सवा घी का सवा होना ही हवन है मंतर हम अपने जाब सभी करते रहते हैं वो अलग से होते रहते हैं तो ऐसे हम दिन रात यहां अखन जोती जलती हैं जैसे जो पुन्यात्मा जोती अवन नहीं कर सकते तर पे या और एक्स्ट्रा जरूरत है उनको ग्लुकोस्त डाइने की तो यहां जोती के लिए पैसा जुना करा देते हैं हम उनका हवन यहां करते रहती हैं जोती चलती रहती तो इस परकार जो केवल हवन हवन करते हैं और इंकम्पलीट मंतरजाब करते हैं उनको मोक्ष नहीं हो सकता हाँ वर्क डन आवस्टे मिलेगा जैसा जिसने किया वैसा लाद मिलेगा लेकिन हमें तो मोक्ष कराना है वो मोक्ष होगा इस पूरे प्रोसीजर से पूरे ट्रीक्मेंट है अब जैसे खेतम बीज बीज दिया और खात पाणी डाला नहीं और खात खात गेर दिया पाणी डाला नहीं तो भी वर्थ है तो एक हवन यग ही कर देना तो समझो जल नहीं डाला खात गड़ डाल दिया तो और बेकार कर दिया तो इस परकार परमात्मा नहीं आकर हमें यह सो चारो प्रोसीजर परमात्मा के पाने का बताया है अप पार्तिया पहाटिया अप पर किंगर अप अप अबद जे आप पे तालिघा जोचनकारा आप ने से पडिकनारा और ये आप ये कबीरश या रती गाओ आओ आप आज़ दे आप सुनाओ पर मातमा ने स्वेम्हे आकर दास बनना पिड़ा स्वामी आकर यहां पर भगत बनना पड़ा स्वामी आकर तत्वज़सी संत बनना पड़ा और भगवान तो वो है ही है आज का पर सफसंग प्रार्म हुआ था कि जैसे वर्क डंग ही जीव को मिलता है यहां पर करम पर धान है बिल्कुल सच जै कर्म पर धान है अब हम वो कर्म को ना करें जिससे मरा मोक्ष हो हम वो कर्म करें जिससे कर्म तो करना ही है पेट के लिए तो कर्म सेपरेट है लेकिन भगती मारग के जो कर्म है वो हम वही करें जिससे मरा मोक्ष हो तो यहां का procedure है यहां का विधान है कि जैसे करम करेगा वैसा ही फल मिलेगा जो सास्तर विजी का मनमाना अच्रन यानि करम करेगा साथ ना करेगा तो उसको यूजलेस है गिता जिद्धा है नमर सोडा के सलोक नमर 10 मन तू पावेगा अपना कियारे, भोगेगा अपना कियारे, सत्साहिए प्रमपता प्रमात्मा, प्रमेश्वर कबीर जी, अपनी महिमा और तत्व जान का परचार स्वर्म ही करने के लिए आते हैं उन्होंने गुरू के उपर बहुत मैतो दिया है कि गुरू का होना आतिया उस्यक है और गुरू वही होता है जो प्रमेश्वर का किरपा पातर होता है या स्वर्म प्रमेश्वर ही होते हैं, और कोई गुरू नहीं होते है बाकी तो नाम के गुरू होते हैं, वो नकली गुरू होते है उसका परमान आपके समख से रह रहे कर आपको पर्टेक्स भी कर रहे हैं कि जिनको हम रिसी मानते थे वरत्मान में जो सत्गुरु कहलाते हैं जगत गुरु की उपादी भी लगाए हुए है करोडों सरधालों के भी वो मुख्या बने हुए है वो गुरु नहीं है उनके पास को तत्व ग्यान नहीं है तो परमात्मा ने गुरु जी के उपर बहुत वाणी बोली है और हमें ये समझाने की चेश्टा की है कि आप परमात्मा के रिपर्जेंटेटिव को गुरु को उन्हीं के सरूप मान कर ही आप अपना कल्लान करा सकते हो अन्यत्वा नहीं जैसे गुरु मानुस कर जानते तेनर कई हैं अंद होगें दुखी संसार में आग गयम के फंद अब गुरु जी को मानुस कर के जानते हैं तो हम उतना ही लाव प्राफ्ट कर सकेंगे क्योंकि प्रमेश वरस वेम आये थे और 120 वरस बनारस में कास्ती सहर में एक जुलाह धानक की भूमी का करके वो प्रमात्मा सहसरी चले गए सहसरी राय थे तो उसमें हम उनको प्रमात्मा नहीं मान पाए नहीं समझ सके क्योंकि हमने प्रमात्मा का सिध्धान प्रमात्मा की जो थूरी सुनी थी प्रिभासा सुनी थी वो ये सुन रखे था कि वगवा निराकार है और कोई ये कहता कि साकार में दुलाहा प्रमात्मा आया है उसकी कोई नहीं सुनते थे इसलिए हम प्रमात्मा को पैचाद नहीं सके अब इस दास को प्रमेश्वर ने भेजा है कबीर जी की दया से यह दास उन्होंने यहां गुरू बनाया है अपनी करपा बक्स के तो प्रमेश्वर स्वें कहते हैं कि गुरू को मानुस नहीं जानना जाए यह फिर आपकी इतनी ही भावना बनी रहेगी जब तक हम गुरू जी को प्रमात्मा नहीं मानेंगे तब तक हम इस काल के जाल से नहीं निकल सकते यह आरड एंड फास्ट रूल है उदारन है कि जैसे एक गणित में रण का एक परसंद होता है उसमें मूल धन ग्याद करना होता है उसमें मूल धन ग्याद करना होता है उसके लिए सपोज करना होता है कि मान लीजिए मूल धन सो रुपे वो मूल धन सो रुपिये सफोज करना पड़ता है, मानना पड़ता है उससे फिर वो वास्तविक मूल धन जो लाखों और करोड़ों की संख्याम होता है वो पराप्त हो जाता है मूल धन सो रुपिये मान कर हम उस वास्तविक औरीजिनल मूल धन को प्राप्ट कर सकते हैं अर्थात अपने प्रोब्लम सोल कर सकते हैं परसंद हल कर सकते हैं इसी प्रकार आप जी ने गुर्देव को भगवान मान कर चलना होगा क्योंकि जैसा भी आप यहां रियर्सल कर रहे हो जैसा भी गोहार जैसी भी सोच आपकी इस दासके परती है वो आपकी सोच आखरी तक बनी रहेगी जब आप संसार चाग कर जाओगे आगे परमातमा तरकुटी के उपर आपको इस दासके रूप में मिलेगा और वहां वो परमातमा आपकी सद भावना आपका सिष्टाचार आपके अंदर के विचार कि आप कैसी भावना इस दास के परती रखते हो तो वहाँ आपके हर्जे की अंतरियामी परमात्मा वहाँ आपकी फिर्प्रिक्सा होती है लेगा तो इसलिए आप जी ने परमात्मा के आदे समसार गुरु जी को परमात्मा मानना चाहिए गुरु परमात्मा नहीं है लेकिन आप जी ने उनको भगवान मानना पड़ेगा यदि ये परसन हल करना है तो नहीं तो हो ही नहीं सकता ये नियम है परमेश्वर कबीर जी कहते हैं मम संत मुझे ही जान मेरा ही सरूपम मेरे संत को मेरे परती निधी को मुझे ही जान वो मेरा ही सरूप समझ लेना तो परमात्मा जैसे आपके सामने बगवान आ जावे परमात्मा आवे तो आपका कैसा बहार होगा ठीक है कोई निर्दन है वो माया मांगेगा नयिस संतान संतानी मांगेगा जैसे आप तीरी अर्षँ चल रही है लेकिन आपको वास्तों भी पता हो यह भगवान है आपके हर्दे मान ले तो फिर आपका कैसा भिहार होगा जैसे सामने भगवान खेए और आप कैसे बोलोगे, कैसे विचार करोगे, कैसे उनके परती भाव ना रखोगे उनको अंतरिया मीजान के आफमन में सोच भी गलत नहीं ला सकते और लाड़ी भी नी चाहिए और नहीं गुरुजी के सामने, यानि प्रभू के सामने जूट बोलना चाहिए क्योंकि फिर सारे फाल पॉइंट है अब गुरुजी के सामने आप जूट के बोलोगे, कैसे तो कोई गुटी लागया बीच में नाम जूटी है और नहीं बताओगे तो आपका नाम खंड है, लाब हो को नी कनेक्शन कट चुका है, आटोमेटिक तो या जूट बोल के आपने फिर फैदा हुआ, लाब हुआ हानी हुए, बलके लाब नी हुआ और भी कोई माताद हो, किया है को कोई और प्रो, किसी भी कार्म से नाम खंड हो जाता है, तो रिजब बताना जाएगे ठीक है, ये दास क्या करेगा, थोड़ा बहुत दमकावगा, करड़ा करूँगा, भई गलती है, खबरदार जैसे आपने नियम बंकिये हैं, तो आपका नाम फिर सुद्ध कर दिया जाएगा, री उपदेश दिया जाएगा, नहीं तो आपका कामियाब नहीं मिलेगी आपक लेकिन बार बार या हैबी चुल नहीं होना चीए, अगले नाम तो मिले जागा, इसका कोई समय होता है, इसकी लीमिट होती है, कितनी बार किन प्रस्थितियुमा आपके से खंड हुआ, फिर वो नाम आपके 20 बार डेडियूर काम करना बंद कर देगा, तो इसलिए हमने बह बेटी को काफी समय के उपरां गरब रहा हो, फिर वो एजान है उस बच्चे की उस गरब की वो कितनी चिंता करती है, रातने भी करवट लेते समय भी, एक दम आखे खुल जाती है, तो देखती है कही मेरे बच्चे पर दाब तो नहीं आगी, कही बच्चा मेरा खराब तो उच्चे नीचे पर पैर टेकते समय भी वो कई वार सोचती है, तो पुन्यात्माओं ऐसे ही ये भगती रूपी गरब को आपने ऐसे यतन बना कर बचा कर रखना पड़ेगा, फिर यो अनमौल लाल आपको मिलेगा, जैसे माता गरब कूं रख यतन बनाए, और ठेस लगए लेता है, ख्षिन हो जाए, तरी ऐसे भगती नसाए, तो हमने अपने इस लाल भगती रूपी गरब को बहुत सुरक्षित रखना है, ये बकवाद करन की बात नहीं है, ये मजाग की बाते नहीं है, इसको हर देम दरना पड़ेगा, कि हम क्या करने आए हैं, कि उदेसे से हम ने उदेस लिया है, ठीक है, सुरूत प्राहरम में हम आते हैं कोई दुख निवारन के लिए, वो भी होगा, क्योंकि भगवान सारे काम करेगा, और फिर कुछ तिनों में आपको ग्यान हो जाएगा, फिर आप कुछ नहीं मांगोगे, केवल यहीं मांगोगे, परमात्मा च पता को नहीं, वो तो अंत्रियमी है, हमारी प्रोब्लम हमें नहीं पता, उसको पता है, और जो सच्चे जलते हैं, अनने मन से पती भरता पत करते हैं, पती भरता पत का आज़त है कि कि सी और इस्ट की पूजा नहीं करेकर अपने कभीर परमात्मा की, नथिंग एलस है, तो ऐसे पती भरता इस तरी की कहते है जो जब ऐसी मदद करता है परमात्मा पती भरता जमीर पर जो जो दढ़ है पाओं और समर्स जाड़ू देते हैं कई ना काटा लग जावे जैसे पती भरता यानि एक इस्ट पर आस्रीत और सभी उपासनाए छोड़ कर सचे दिलतें परती है और फिर अपने जीवन रूपी सफर में वो जितने भी कदम रखती है परमात्मा उस पाप रूपी काटों को आगे आगे बुहारता चलते हैं जाड़ू देते हैं कई मेरी प्यारी आत्मा को काटा ना लग जाए यानि कोई करम दुख ना दे जावे पती भरता जम ने परमात्मा से इतना लाब लेने के लिए इस योगे बनना पड़ेगा ताकि वो हमारी नूदे केर टेक करें जब तक हम इतने योगे नहीं होंगे ठीक है वर्क दिन आपको मिलता ही रहेगा अब परसंग चल रहा है कि गुरू गोविंद दोनों खड़े और किसके लाग मुपाए बलिहारी गुरू आपना गोविंद या मिलाए और कहते हैं कबीर हरी जैरूठ जा तो गुरू की सरने जाए और कहे कबीर गुरू रूठ जाता ना हर नहीं करे सहाए अब जैसे जिस प्राणी के पुन अक्सिन हो जाते हैं जब तक पुन रहते हैं तब तक तो परतेक प्राणी सुख ही नजर आता है गर में भी विवसाय में भी बाल बच्चे भी ठीक हो जाते हैं साधी ब्या भी हो जाता है और फिर जब पाप कर्मों का दोर प्रहरम होता है क्योंकि ये मिस्रन कर रख़ा कालम अगवान ने हमारा प्रहरम बना रख़ा है तो हमारे संचिः पुन और पापों में से जो डेपोजिट हैं जनम-जनमान तर्खे उन में से एवरेज डे सो से निकाल के अब आपका प्रहर्म बना रहे हैं, फॉatar बाप बी बिरा रहे हैं और पुन भी है, पुन से सुख होता जा रहा है, फिर पुन वेट्री आपकी डिस्सारद होगी, वो खाता खतम होया। अब पाप वडा सुरू बहुनिया। आपती पापती आपती परहर्म होगी और जब तक आप आन उपासना भी करते थे किसी नकली गरू की सरन में भी थे तो भी आपके गड़े में सुक होता जा रहता आप ये सोच रहे थे हमारे सत्गुरोजी की द्रयासी सब कुछ हो रहा है और फिर उसी सत्गुरु जी की सरण मरे तेरे ते सारी ब्रैन माटी होगी फिर कहा गया हो सत्गुरु जी इंप्रू होना चाहिए था आप तो बिल्कुल ग्राउट मा आगे तो पुन समाप्त होगे पाप सुरू होगे जब इनसान कोई घड़ा दुखी हो जाता है तो वो क्या कहता है मेरा राम रूश गया मेरा भगवान रूश्ट हो गया मेरा भगवान रूश गया मेरा प्रापती आगी और जो सुखी नजर आता है उसको आम आदमी का अगराव इसका भगवान राज्जी हो जा है इसका प्रमात्मा राजी है इसके गढ़े अच्छे करम है तो प्रमेश्वर क्या बताना साथे हैं कि जैसे आपके पुन समाप्त होगे अब जैसे कोई विक्ती एक नलक पर से गढ़ा बढ़ लेगा पानी का और कहीं दूर जाकर के कारिये कर रहा है ठेत में या मजदूरी किसान का काम या जैसा भी या अपने गर पे ले आया जब तक वो जल है उस गढ़े में तो कोई प्रोब्लम नहीं और जब गढ़े का जल समाप्त हो जाता समझ चाय जाती है और पैसे मर जाते हैं तो कहां जाते हैं फिर एंड पम्प के पास जाते है और उसकी करकर पूजा यानि सेवा करकर हैंड पम्प से फिर बढ़ लाते हैं तो यहां पर मात्मा कहते हैं कि जैसे वो जल है वो तो मान लिव भगवान क्योंकि जल से प्यासबुजी आनंद हुआ सुख हुआ और नल का संजल लो गुरू क्योंकि गुरू बिना बगवान मिला को नहीं ये नियम है तो हैंड पंपने तो गुरू मानो और मटके के जल को बगवान मान लो वो आपके पुन है तो आपके जब पुन समापत होगे आपके मटके का जल समापत होगया तो कहां जाओगे एंड पंप के पास जाओ उसकी सेवा करो मॉमंट दो हम साथली को और फिर बर लियाओ और जो हैंड पंप है खराब कर दिया आपने फिर जल ना मिला आपको तो यहां क्या बताना चाहते हैं गुरू गोविंद दोनों खड़े और किस के लागवू पाए एक तरफ हैंड पंप है दूसरी तरफ एक मटके मच्जल है तो कहते हैं किस को अधिक आदर करू एक तरफ बगवान खड़या है मान लीजी एक तरफ गुरू जी है तो किस के किस को प्राथमिकता दूँ प्रमात्मा उत्र भी दे रहे हैं कि बलिहारी गुरू आपना जिन गोविंद दियों मिलाया फिर क्या बताते हैं कबीर हरी जैरूठ जा यानि तुमारा राम रूज जिगा आपतियां सरू होगी वो गड़े का जल समाप्त हो गया तो गुरू की सरनमजा यानि पूर्न संथ की पास सरनमज पहुंच और कह कभी गुरू रूठ ये तो हर ना करे सहाए आपने गुरू जी के परती ही कोई दुरू भावना पैदा कर ली कोई उसमें दोस देख लिया अपनी सोचनुसार या कोई यहां अपने मर्यादा भंकर भी तो उसे गुरू रुष्ट हो जाता है जैसे इस दास को जो पता चलता है कि यह विक्ति यहां आ भी रहा है और कहता हम नाम भी ले रख़्ा है यह बीडी भी पीवा है गुर्टी भी लगा जाता है कभी कभी तो तब मैं रुष्ट होता है यह दास रुष्ट होता है दुख होता है मुझे क्यों कोई फाइदा निसके यह आने का और दो चारह नौर बेगाड़ रहा कि यो भी बीडी पीवा है राम पाल का से सोकर के तो इस से दास गणा दुखी होता है उस व्यक्ति को चाहिए अपने गलती से विकार करे है दुबारा उपदेश ले ले सुद करा ले अपने उपदेश को और बविस्यम ने पीवा है अपना कल्यान करवा ले तो इस से दास दुखी होता है कोई आन उपासना कर लेता है तो भी दास दुखी होता है कि नहीं आप पति बरता पदबर नहीं रहे बगवान आपको मदद करेगा नहीं पिर लाब क्या होगा यE preferred दुखे खान का यहां आने का कोई लाब आपको नहीं प्राप्त होगा आपने यहां आए हो तो लाब प्राप्त करो मालिक का ऐसा लाब दे देगा आप सोच भी नहीं सकते आप चक्करमा पड़ जाओगी क्या प्रमात्मा सच मुझ ऐसे सुख दिया करता है सुना करते थे लेकिन आप यहां देखा करोगे आप यहां महसूस करोगे तो क्या बताते हैं जैव कैसत गुरू मिले सब दुख आखों रूँ चरणों उपर शीस धरू कहूं जो कहरी हूँ कबीर साइं मिलेंगे पुछेंगे कुसलात आजी अंत की सब कहूं अपने दिल की बत एग गुरू जी तुम ना भूलियो चाहे लाखे लोग मिल जाएं हम से तुम को बहुत है तुम से हम को नाईं तुम्रे विसारे क्या बने अव गुण मेरे बाप जी बक्सो ग्रीब नवाजे जो मैं पूत कपूत हूँ बहुड पिता कूला जे मैं अप्रादी जनम का नक्सिक बहरे विकार तुम दाता दुख बंजना मेरी करो सवाई राम किर्सन से कौन बढ़ो उन्हों भी गुरु कीने तीन लोक के वे धनी गुरु अगदीन प्रम्पिता प्रमात्मा कहते हैं कि तुम राम किर्सन को तो बहुत सक्तिसाली सुप्रीम प्रमात्मा मानते हो इनसे बढ़ा तुम किसी को नहीं मानते लोक वेध के आधार पे उसी उजसे से प्रमात्मा समझाना चाहते हैं उन्हीं को दारन दे करके कि तुम्हारी द्रिश्टी में राम करशंग जी ते कोई बढ़ा नहीं तो उन्होंने भी गुरू बनाया स्री राम संदर जी ने रिशी वाशिष जी को गुरू बनाया और स्री करशंग जी ने दुर्वासा जी को अपना गुरू बनाया अध्धातमे गुरू, संदीपनी रिसी उनके केवल अक्सर ग्यान कराने वाले गुरू थे, जैसे सिक्सक होते हैं, पढ़ाया करें, और अध्धातमे गुरू दुरुआसाधी थे, तो परमातमा में ये बताना चाते हैं, कि राम किर्शन से कौन बड़ा, और उन्होंने भी मुकीन और तीन लोग के वे धनी, तीन लोग के मालिक गुरू आगए आधीन, यानि हमने आपने, आपने, अभी सोचन की कोई ओ सकता ही नहीं रही जब राम करसंदी को आप पड़े बगवान मानते हो, और उन्होंने भी गुरू बनाकर, ही अपना कल्यान समझा, यानि सु वापस दाने वाला काम भी उन्हीं गुरूं से बना, तो फिर आम विक्ती कौन से खेट की मूली है वह उसकी क्या बनियाद है कि वो गुरू बनाबाद उसकी बन जागी, तो इसलिए एक तो यह पॉइंट कलियर हो गया, कि गुरू जी का होना आतिया उसक है, फिर प्रमात तीन लोक सब राम जपत हैं, और जान मुक्ती को धाम, और स्री राम चंदर जी ने वशिष्ट गुरू किया, उन्हों दिया उनको ओम नाम मतालेवाई कर ले के एक रहे हैं, इब हम तो राम राम जपत हैं, स्री राम चंदर जी को सुप्रेम पाउर मानिक है, और स्री राम जवी वशिष्ट जी के पास जब गुरू पराने के उनको उन्होंने जवसिष्ट जी ने स्रिजाम चंदर जी को ओम नाम दिया था जाब करने का बता वाई हम कहां खड़े करेखे थे नकली गुरुआ new अब उस जिस नहां राम मानने वो तो हमका नाम जाब करे है हम राम-राम करे है जासे कोई विक्तित लड़ू खाओ राम है क्या खाओ है डड़े कोई बात ही या यानि वही जरसे कोई काजू खावे बदाम खा रहा है और हम खावों बदाम का छिलका यानि राम सब्द जो है उसके अंदर गुप्त है वो मंत्र वो मंत्र आम विक्ती नहीं कह सकता कि तु यो मंत्र जाब कर ले फिर वो उसका गुरू बन गया अगर किसी ने किसी को थोड़ा सा भी गुरू रूप में गाइड कर दिया तो वो ओरिजिनल गुरू से कटके वो एटोमेटिक सिस्टम है कि वो गुरू बन गया अब दोनों चोड़ चपट उसके उपर उसका भाहर आ गया तो ऐसे ये गुप्त मंतर रखे जाते हैं ये सीधे नहीं कहे जाते हैं कि हमारे गुरू जी ये नाम देते हैं ऐसे जाप कर लो या ऐसा कर लो नहीं इतना कह सकते हैं वह राम नाम बजलो राम नाम जचाकरा राम नाम ले भाई राम नाम ले अब वो राम का नाम अन्य है जैसे बदाम का चिलका उपर कुछ है अंदर गिरी जारी है ऐसे ही ये नाम गुट होते है कोई जैसे मेरे जे बालमीक जी को नाम दिया था अब वो कहते है वो राम राम करे था राम राम नेकर देऑ Yo 시 वो तो ओम नाम का जाफ जप्पया करते है राम तो वैसे जैसे हम सचाइब बोलते है ना ये मारा मंतर नहीं है ऐसे राम कोई सब्द मंतर नहीं है किसी रिसी का वो तो ओम से सुरू होते है और ओम के अलबरम तक का जाफ है और यह भी पूरे अधिकारी से लेकर ही कारी करता है अन्य से में तो यहां क्या बताते हैं प्रमात्मा कबीर जी कि तीन लोग सब राम जपत हैं जान मुक्ती को धाम और स्री राम चंदर ने वसिष्ट गुरू के उन्हों दिया ओब नाम अब राम चंदर भी तो वब नाम जपत हैं राम राम जपत हो भाव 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 किसे बिचड़ा रखे थे हैं अब क्या बताते हैं प्रमात्मा रह बोड़ी सी दुनिया सत गुरू बिन कैसे सरिया रह बोड़ी सी दुनिया सत गुरू बिन कैसे सरिया अब हम कहां ला छोड़े बक्ति इन नालाग अनजान गुरुओं ने नहीं मकीमों ने अपने लला के बार उत्रवावे जिक केची ना लग जिया अपने लला के बार उत्रवावे जिक केची ना लग जिया एक बकरी का बच्चा लेके उसका गड़ा कटईया रह भोड़ी सी दुनिया गुरू बेन कैसे सरिया जैसे तले हम ड़ड़े डोया करते ये आन उपास ना करते थे सास्तर विरू साधना करते थे तो क्या करते हैं गुड़गामा अड़ी माता के उपर बकरे बेंट्टर आई जाते हैं अब तो प्रोसेजर थोड़ा बदल दिया है पहले तो कटवाया करते हैं वहाँ जाकर अब वहां क्या करते हैं कि कोई बालक बिमार हो गया या उसकी कुछल के लिए क्या करते थे माता तेरा एक बकरा बोल दिया तेरे बेंट्टर आउंके बुड़ Türkiye बोल दिया अपने पुट्टे पुट्टी की खैर के लिए और फिर जैसे ये बच्चे के जो पर्थम बाल होते हैं इनको क्या करा करते हैं पहले अपने इस्ट दाम पर्च डाकाया करते हैं तो प्रमात्मा क्या कहते हैं हम कैसे मुर्ख बना रहे थे थे इन अकली संतों ने वाबुडिया यानि दाजी अपनी पुत्रवदू को और उस पोती या पोते को जो नौजात फिसू होता है उसको लेकर गुड़गा में आड़ी पर जाया करें मात्ता कर जाती है और वहां जाकर नाई होता है ये बहुम बार रखे हमारे के ब्रहमना पैदा कर रखी है कि पहले बाल जो है अपने इस्ट दाम पचड़ा कावर नहीं तब बाल कर उक्सुक हो जा तो ऐसे लेकर तली जाती है कहां मात्ता के उपर है और वहां नाई बैठा होता है उसको कहती है भाई नाई के मेरे पोच्टे के बाल काट दे मेरे लला के बाल काट और दीरे दीरे काट ना देख रहे कर दे कैसी लाग जाए इसके काथा शरस है अब अब उड़िया कैती है सनाई को के भाई डान से काटी है बाल मेरे बच्चे पुटे के कैसी ना लाग जाए इसके के दर्द पीड़ा हो जा कहते हैं, आप ने लला की तै इतरी च्idores चिंता तर तरह कैसी का विदरद चुड़ ही चुब ना जा और एक बकरी का लला कट लेके और उसका गला कटवा जिया तरह तरह गजब होई हो एक बकरी का बक्चा लेके उसका गला कट्वा जिया अप्रमात्मा क्या कहते हैं रभ वोड़ी सी दुनिया सत्गुर्बिन कैसे सरिया अपने लला के बाल उत्रुआ वजए के चीना लग दिया और एक बकरी का बच्चा लेका उसका गड़ा कटे या अब उस क्या करते हैं हमाँ बाल कटवा लिए इतने एक बाल ले ले लेंगे उसमसे बाल और लेके अंदर मंदर मतर आओंगे जाकर अच्छी तरह सर्धा से वो पुजारी क्या करता हैं उनको उठाक है और कटे में बर दे सारे ने ठाक हैं कट्टे ठोप दे कट्टा ये बोरी और फिर स्यामने कुरडियां पर गेर दे ठाक हैं जहां गंद पिड़ा हुआ हैं और प्रोक उनसा बैंक में जमा कराओगा और बाड़ा नुसने वारे फैकने ठाक हैं तो आप क्योना अपने काट के किता गेर दो ने इन बालां के चक्कर में पड़कर विराने कितनी समस्या पैदा करें अब क्या है कि हमने देखे जग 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 ये ठान बना रहा है इस ठान है एक तीन वाई चार का सबूतरा बना जेंगे थोड़ा सा एक डेड़ फुटूचा और उसके सेंटर में बनाओगे इसा वड़ी हमेल पित्तर का पांच चारी एट खड़ी एक आजी वराबर में दो पाथे आगए कोई कवाड़ नी इसका है खुलम खुला और फ पाई तो सोच कदे बुद इमना आई या बात हो रहा है तो परमातमा हमें यह याद दिलाना चाहते हैं तो यह क्योंकि हम शैने होगी मासी आवामने और पर लेड़ दो तुछ कार्या कर देड़ते हैं को देख कमें शे देजाए इसमें नुक्षान कर देए और उस पर कु आपता दोखने गईयां उस माता उपकर कुटता मुटता ओकर उन्हें अमर गईयां रहे बोड़ी सी दुनिया अब अमरी जाजी बनाया करती गुड़गा मारी दोखनी है वो काचापा का दलिया बना के हैं बेरा हुने कुट्टेन खाना है कुट्टा को खाऊ इसमें और नुएका चापा का ठाग है और गेर कर उस माता का उतरे बेरा है अब वो पूजा करनी है तो निच्चे नहीं उतरे माता की बोग लगा कर इतना कुट्टे से चार है और उस माता के सारे गलिया नखा कर उपर चलती हैं अन्पिशाव कर रिका चले माता के चोट्टे में जैव उसमें कोई सक्षी साली होता तो कुटे की टांग तोड़े हो पहला था तो पुने अत्माव अम्रकति अंजान बना रखे चाहे इन स्वार्थी और अग्यानी गुरूंगों ने हमारे जीवन बरबाद करा जिये हमारे सारे पुर्वज कोई भूत बना जिया कोई प्तर बना अंड़ा है दके खाते परे हैं क्योंकि वो सास्तर जूर्थ साधना करते रहे पिर क्या बताते हैं जीवित बाप गे लठ्थम लठ्था और मुवे गंग पुचया जीवित बाप गे लठ्थम लठ्था और मुवे गंग पुचया और जब आवे आसोज का मेहिना और कववा बाप बनाई आ रहे गोई इसी दुनिया अब जैसे सरादों के समय में अब जैसे पता की गती कहां से सुरू करते है माता की गती कहां से सुरू करते है कि माँ की पता की मरत्यू होगी ठीक है भाई सवा कर दिया समस्कार उसकान तिन समस्कार कर दिया फिर क्या कोगा पंडित आवेंगे गरूर पुरान पड़न खाते रहे ये विशेश कर सेरों में लाग गनी थी आम गाउं मतसाइद कम है लेकिन उनमें ज़्यादा थी तो क्या करता था पंड़क जी साथ जनते गरूर का पाठ करता था गरूर पुरान को पढ़ता था भोग लगता जो लोग और सर दाल उसको पैसे चड़ा जेते वो काख मा देगा थेले न अरदाता रहता अब प्रमात्मा क्या कहते है कुल परिवार किरा सकल कबीला मसलत एक ठराई बांज पी जड़ी आग गए धर लिया फिर मरगट कू ले जाई अगनी लगा दिया जड़ लंबा फूक दिया उस ठाई प्राण बांज फिर पंड़त आई पीछे गरूर पड़ाई अब क्या बताते हैं कि जब तो मर्तु हो जाती है प्रिवार के सुद्द से तरुंत तैरी पकड़ लेते हैं उठाओ जल्दी करो कुल के लोग आ जाते हैं और मर्संसान गाटन जाकर तेरा काम कर दिया तमाम श्रीर फूक दिया अब आते हैं वो नकले गरू पेट भर वो कहते हैं तेरे पिता की गती हो जागी साथ दन गरूर का पाठ करा ले वो गरूर का पाठ कर दिया ठीक होगी गती फिर क्या कहते हैं इब अस्थी उठा इस्थी वो अड़ियां बस जाती हैं जल्दलती नहीं कुछ ऐसी होती है इन अस्थीों को उठाकर और गंगा में जाकर वहाँ प्रोहित के दोरा जल परवा कर गंगा में पर वहाँ करा दिया पिता की गती हो जागी अब वो अस्थी उठा के वहाँ से ले गए कहां गए वहाँ एक और बैठा दुसमन वो जाते हैं नहीं पूछाएगा एक भगत की पत्नी नाम ले रही थी वो पत्ती नाम ना ले वे था वो समझचा यह इमान रहा था कि मैं अपने पता की अस्थी नहीं गंगा में गेर काया तो फिर पत्तर का लाब के हूँ मैं जब तक मेरा पता जीवत है मैं नाम ना ले उ उस पत्नी को नट्ट्या नहीं करता या भी उसकी अच्छी यानि बाउना थी तो एक दन वो उसका कोई ताउताता मर गया उसके उनके साथ लागा अस्थी ले गए और वहाँ वो पेट बरपंडा बैठा था वहाँ उनके सीमा बाट रखी उने कि यो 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 इसार जला मारा यो फुलाना जला मारा यर्याने का ये अर्याना इतना किसे तरह मारा उने बाट रखी है तो एक कहन लगा वई कहां से आये हो कि अर्याना से कि आजा आजा तुम मेरे हदूर हो जाओ ये हमारे हैं हमारे हैं वो उड़ बला लिए वहाँ चले गए तो बिस करना है थाओ काम कोई बिल जाए तो देखके पिछली खोड़ कर सारा पिछला वो थरे फलाने भी आये थे दखड़े भी यहीं आये थे अर्द जमान इपकद बहुत जनमा आये तम उत्तरा नास जाईए मेरे तो दखड़े ही होई दुसमन मारे रोजमरन की बाट देखा है यह सुकर मनावा कि इनका रोजमरन अमरोज आवाने की उपकद बहुत दिनमाए नोवला उस दिन मेरे धका हाला गयार कुछ ग्यान सुन रहा था वो अपनी पतनी के माद दिन से कि इन अडियान उठान दे कोई फायदा नहीं होता संत गुरु जी ऐसे ऐसे बताते हैं उसका कुछ दच्च जी कुछ ना दच्च जी पर उस दिन फाइनल फैसला हो गया वापस आते ही नाम लिया और अपना के लियान करवाया अब वहां कहते हैं जीवत बाप के तो लठ्थम लठ्था उसकी उल्टा बोला है उसकी कोई सथकार आधर नहीं करता ना उसकी कोई स्थेवा करते और मरें पाथसे नहीं होगा फिर इसकी पूद्धा शुरू कर दी तो ना फिर गंगामर डालन खातर चाल पड़े उसकी उस्थियों को सथकार करने के लिए पर मातमा फिर कहते हैं जीवित बाप के लठ्थम लठ्था मुवे गंग पुचया और जब आवए आसुजगा मैना फिर कववा बाप बनाया अब क्या होता है फिर सराद सुरू हो जाते हैं पहले फिर मिन्ना करते थे पहले बड़ा लटोटर था एक साल था आए मिन्ना आए मिन्ना वो गुरू जी जिम्या करता है और फिर छे माई करते हैं फिर एक वरसी करते हैं वरसी था फिर गड़े जनता ही चाला करती हैं काफी दिन तक है और फिर सराद सुरू हो जाते हैं कि यह पत्तर बनी गया फिर कहते हैं इसके पंड बरवा जो भूत जो नहीं छूट जागी यानि सारे फंड करवा का है यूं करातिस में ये कहते थे तेरे पता की गती होगी फिर आया आसोज का मेहना आसोज के मेहने में सरहाद शुरू हो जाते है अजसाज के बेढ़ने में सरहाध निकलते हैं अभ परमात्मा कहते है वो एक दिन सरहाध कर दिया वो निस्टि दिन दे से कोई साथम नमर गया माझने किसी का पिताजी साथम को मरतू को पराप्थ हुआ किसी भी साथम को तो वो आसोज के अंदर 16 दिन सेलेक्ट करेखे हैं यानि अमाउसा से लेकर पूर्ण मासी तक 16 दिन सेलेक्ट करेखे हैं इन 16 दिन में से जिसका साथम नम रहा है तो साथम आले दिन उनके गुरू जी आवें गिवरामने और वो सराद निकाल लगा अच्छा बड़िया बोजन कुछ कपड़े उपड़े फिर पूजा पाजा उसको चीए वो सारा सोदा उसको दिया जाएगा अब आसोज के महिने में क्या करते हैं गुरू जी आता है बड़िया बोजन बना के हैं सबसे पहले कहेंगे छट पर रख दो कहता है छट पे रख दो कुछ बोजन लग जागा तो इत्वर छट पर रख कराते हैं और कव्वे वह पहुँच जाते है अब कव्वा उसको खा लिया कव्वे ने तो वो गुरू जी कहता है भई तरह पता को बोजना गया हो सकता तेरा पता कव्वा बनी गया हूँ अब कहां से गती करान लगे थे पिता जी कववा बना गए छोड़ी दिया और कहते हैं इसकी गती होगी अब परमात्मा कहते हैं जब आवे आसोज का महीना और फिर कववा बाप बनाया और गोड़ी इसी दुनिया गुरु बिन कैसे सरीय है अब क्या बताते हैं परेद शिला पैज़ा बिराजे पितरों पंड भराई बहुर सराद खान को आए वो काग भाए कल माहीन फाइनल फैसला करते हैं परमात्मा की वाणी में जैसत गुरु की संगत करते तिरे सकल करम कट जाई अमर पुरी पर आसन होते जहां धूप ना साही कि जैसत गुरु की संगत करते पूर्ण संथ की ये सारे जन्जट खतम हो जाते हैं सकल करम किसी भी कियो सकता नहीं रहती हैं आप सत लोग चले जाते हैं अमर पुरी में उस सत लोग में आपका निवास होता जैसे गीता जी अज्ञाय नम्र अठारा के सलोक बैसित में कहा ह कि अर्जुन तो सर्व भाव से उस परमिश्वर की सरनमजा उसकी करपा से ही तो परम सानती और सनातन परमधाम को प्राफ्ट होगा सनातन परमधाम सासवतम सथानम अमर पुरी सत लोग वहां चले जाएगा गीता जी जाय नम्र पंदरा के सलोक नम्र चार में ये कहा कि तुझे तत्व अग्यान मिल जा उस तत्व अग्यान रूपी सस्तर से इस अग्यान रूपी पेड़ को काटके उसके बाद उस परमध पर मेश्वर के परमध की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर प्रानी संसार मनी आते हैं और जिस परमेश्वर ने सब अभी पूजा की योग है उसी की पूजा की चाहे अपने आत्मों अब ये स्रादों की बिमारी कहां से लगी पुराणों से अपने आत्मा गरंध गरंध में भेद हैं जैसे वेद और गीता जी प्वित्र चारोवेद प्वित्र गीता जी ये परभूग द्वारा दिया गया ग्यान है ब्रहम द्वारा यानि ब्रहम को दिया था प्रमात्मा कबीर जी ने और ब्रहम ने फिर दिया है यहां सुन आपने ग्यान दिया है यहां ब्रमानलम है तो ये जो ग्यान है वेदों का और गीताजी का ये विध्धान है परभू का और जो पुरान है वो किसी रिसी या आन देवता की अपनी सोच अपनी छूरी अपना विध्धान है उसकी आज्या है तो अपने आत्माओं हमने इन पुराणों में लिखे विध्धान को नहीं सुविकार करना है जैसे आपको ध्धान देते हैं जैसे एक विक्ती का द्रोगा असोचो मित्तर था और उस विक्ती ने अपने मित्तर से कहा कि मेरा प्रोफ्सी बहुत दुखी कर रहा है कुछ इसका विकलब बताओ एससे ने कहा जैसे अक मार उसका लट माफ देख लूँगा अब उस विक्ती ने एससे ने एससे आज्या का पारन करके राजा का विध्धान तोड़ दिया उस प्रोफ्सी कर लट मार दिया पात्र हुआ तो इसी परकार हम वेदों और गीता जी के अनुसार साधना ना करके हम पुरानों से यदि को साधना कर रहे हैं हम परमात्मा का विध्धान तोड रहे हैं उससे हम फिर सजा के पात्र बनते हैं भूत बनते हैं तत्र बनते हैं पसू बनते हैं पक्सी बनते हैं ऐ एक रूची नाम के रिशी थे, वो उसने साधी भी नहीं करवाई थी, वेदों को पढ़ा जाना, तो वो साधना करते थे, चालिस वरस की उमर होगी थी, चालिस पैंट आलिस वरस के प्रोड होगे थे, एक दिन उसको उनके चार पूरवज, यानि पिताजी, दादाजी, परदाजी और तीसरा दादाजी, वो दिखाई दिये, उन्होंने का वेटा रुची, तुने साधी क्यों नहीं कराई, आप साधी कराओ, हमारे सरहाग निकालो, तो रुची कहता है पितर महो, वेद में ये करम कांड, सरहाग दाजी निकालना, तो मूर्खों का मारे बताया है, अविद्जा कही है, फिर आप मुझे क्यों इस सास्तर विलसाद नामें लगाना चाहते हो, पितर भी स्विकार करते हैं कहां बेटा, ये तो सही है कि वेद में इस करम कांड को अविद्दा ही कहा है, फिर भी कहते हैं, वेसा है, वेसा है, वेसा है, उसको मुर्ख बुनाने के लिए, अपनी वे तिगड़म बाजी लगा के, उस प्यारी आत्मा को भी ड्रादम का के, और अपने साथ नरक में डाल लिया, अब जो खुद कह रहे हैं कि वेद में सही लिखा है कि ये तो है मुर्खा की पूजार, फिर कहते हैं ना वेटा तो, ये तो करना ये पड़ेगा, ये कोई बात होई, अब देखिएगा मारकंडे परान, इसमें आपको लिखाते हैं, र सकीतर मोटा टाइप केवल हिंदी संसिप्त, गीता प्रेस गोरुखपुर से परकासित हैं, गीता प्रेस गोरुखपुर जो है हिंदू समाज के लिए, आई एस आई मारक हैं, मारकंडे परान, सब गीता प्रेस गोरुखपुर से परकासित हैं, परकासित हैं, मुदर गीता प्रेस्ट गोर्फ पुर्गोविद मुनकारियल एकोल काता का संस्था इसके 243 प्रेस्ट पर बियारिस के आपको दिखाते है प्रेस्ट नमबर 242 संक्सित मारकंडे पुरान रुच्च मुनी की कथा रुच्च मुनी की उत्पत्पी कथा मारकंडे जी कहते हैं ब्रमन पुर्वकाल की बात है प्रजापती रुची ममता और एंकार से रही थे इस प्रच्ची पर वितरते थे उन्हें किसी से भैर नहीं था वे बहुत कम सोते थे उन्होंने नैतो अगनी की स्थाफना की थे उन्हें अपने लिए घड़ ही बना रखा था एक बार वोजन करते और बिना आश्रम के ही रहते थे उन्हें सब परकार की आसकती से रही एमे मुनी वर्ती से रहते देख उनके पित्रों ने उन से कहा पित्र बोले बेटा विहा स्वर्ग और अपवर्ग का हे तू होने के कारण एक पुन्ड में कारिये हैं उसे तुमने क्यों नहीं किया द्रस्थ पुरुस समस्त देवताओं पित्रों रिस्षियों और अतिख्यों की पूजा करके पुन्ड में लोकों को प्राफ्ट करता है बोक्स नहीं पुन्ड में लोकों को प्राफ्ट करता है वह सभा के उचारन से देवताओं को शवधा सबद से पित्रों को तथा अंदान बली व्यश्वदेव आधी से भूत आधी प्राणियों एवन अतिथियों को उनका भाग समर्टी करता है पत्तर पूजा भूत पूजा ये करम कान्ड है बेटा हम ऐसा मानते हैं गरस्त रासरम को सुविकार ने करने पर तुम्हें इस दियून में कलेश पर कलेश उठाने पड़ेंगे तो था मर्टू के बाद और दूसरे जनमा भी कलेशी भोगने पड़ेंगे रूची ने कहा पितर गन ये देखो ये सारे बूध कठे हो रहे ये देखो ये रूची रिशी खड़ा है नीचे और ये उपर चारों बूध कठे हो इसको दीखिए अब नोग पितार दादार परदादार तो थादादा जी जा कलदा वाइट जा दिए गा तो इस बूधता ने नोडग में कर रहा किया ह। तो ऐसे फिर सरदा बन जाती है जिए उना विरा रहा है कुए में गिर गया कोई दरिया में बहरा है मानले आपका पिता जी तो आप उसको गेल च्छनाग लगा कि क्या उसको बचा सकते हो नहीं उसको निकालने का तरीका को रसी फैंक दे और कहे इसको पकड़ लो तुम भी बहरा आजाओ और अब ये तो दरिया में डूब चुके थे अपने बच्चे को कहरें तुम भी आजा मारे साथ से यहीं आजा यहीं करब कर और मरकुवे में पड़कर है अब देखो रूची ने कहा पितर गंड प्रिग्रे मातर ही परियतन दुख एम पाप का कारण होता है तसा उस से मुनस्की अधोगती होती है यहीं सोचकर मैंने पहले इस्ट्री संग्रे नहीं किया मन और इंद्रियों को नियंतर में रखकर जो ये आत्म सियम किया जाता है वहे भी प्रिग्रे करने पर मुक्स का सादग नहीं होता ममतारूप की चल में सना हुआ होने पर भी ये आत्मा जो प्रिग्रे सुन प्रिचित जल से पर्तिजिंद हो जाता है वह स्रेश्ट प्रियतन है पितर बोले बेटा जितंद्रिये होकर आत्मा का प्रक्ष्ण करना उचीत था कि तुम जिस मार्ग पर चल देए वो मोग्स मारग थे, अभा पित्र डाजि ने उसके मोग्स ओड़ों है, नो गर तुम जो मारग चल आव तो मोग्स मारग है, तो पित्र बने, मारग तरह भूत बने जा, यह देख पित्तर बोले बेटा जितंद्रिय होकर कि आत्मा का प्रक्षाकलन करना उचित है किन्तों तुम जिस पर चल रहे हैं वो मोक्ष मारग है पूरो दिनम किया हुआ मानों का सुबा सुकर्म सुक्स दुख में भोगों के रूप में पर्तिजिन भोगने पर हिक्षिन होता जिसा इने ग्यान था आगे देखो रुची ने पूछा पिता महो वेद में करम मारग को अविद्धा कहा गया है फिर क्यों आप लोग मुझे उस मारग में लगाते हो पित्तर बोले यह सच है कि करम को अविद्धा ही कहा गया इस मतनिक भी बेथा नहीं पिर के टटू रहे गया पिर के रहे गया पित्तरो यह मरवाजिया बोला अदमी और गेल ना लिया फिर कहें ऐसा है ना बनू कर दे पत्तर यह सजे देते हैं पत्तर आशिरवाद दे देते हैं पत्तर इतना दे कर दे मैं इसका थन खराब कर दे लेकिन ठीक नहीं कर सकते ठीक ता है फरमातमा ही करेगा शिरवाद दे के उसके नाम ते तो आप देखो ये खुद कह रहे हैं कि इसमें कोई जूठ ले वाई सहत या आविद्या इसमें तनिक भी मिठ्ञानी फिर के बच गयावाद पच्छ है फिर इसको भका भुक है लाक है पीछ है नो बोलत इब यो कहने लगा जी मैं तब उड़ा हो गया मैंने कौन लड़की कर दिएगा 40 साल की उमर होगी मेरी 42-45 की तो पित्र बोले तु तु तफ कर ले उसना तफ किया फेड़े कि इस तरी आई अपनी लड़की ने लेका रिशी जी आप मेरी लड़की से साधी कर लो जो उसना साधी करी और फिर पित्र ना ले खड़े मोरूची फिर पढ़िया आप भी गरिया ए प्रमात्मा ए बद्नी छोड़े और वो पित्र खुद के तो मोक्ष मार्ग पर लग गया गलती कर दी पित्र नहीं बने वो पित्र बनवा दिया अपने आत्माओं हमने ये ग्यान कदे सुने नहीं था और ये तो रिशी सुतर के अगयान है ज़र रिशी बता रहे हैं वह को नहीं ये क्यों ना करवाया से राद क्यों ना कर द्या अपने अत्माओं अब स्विश्णों प्राण के अंदर स्रादों के विसे में काफी डिटेल दी है वो डिटेल दे कौन रहा है कहीं तो औरोवरेसी रादा सगड को बता रहा है और ये कहरा कि मैंने ये बात पत्रों से पता लगया था पत्रों ने इसे बता अब पत्रों आप तब हुट बने वे हैं उनके दोरा दिये गए गयान को वो नोंने पुराणों में लिख लिया और उस पुराण के अधार से फिर नरा आगे आप दिखिएगा ये आपको विष्णु पुराण दिखाते हैं श्री विष्णु पुराण गीता प्रैस गोरपुर से प्रकासित इसके कौन है अनुवादत श्री विष्णु पुराण अनुवादत कुमुनी लाल श्री मुनी लाल गुप्त प्रकासित को वही है गीता प्रैस गोरपुर गोविन गोविन गोवन कारियले कुलपता का सुनस्थान अब इसके दोस्य तेरा प्रैस पर यह देखी का तर्टिय अन्स तर्टिय अन्स अज्जाय नमबर सोड़ा और यहां अंदर में अज्जाय नमबर सोल्मा यहां से सुरू होता है इसमें क्या लिखा है कि हे राजन सरहाद करने वाले पुरसों से विश्व देवगण, पित्रगण, माता महे और कुटमबी जन सभी संतुस्ट रहते हैं हे बुपाद, पित्रगण का आधार चंद्रमा है और चंद्रमा का आधार योग है इसलिए सराद में योगी जन को निउक्त करना अति उत्तम है हे राजन, यधी सराद भोजी एक हजार ब्रावनों के सम्मुख, एक योगी भी हो तो वह यजबान सहित उन सब का उद्धार कर देता है अब का एक देशी का आधी बिला आंदा इनुतर दो बलावे आंदे इनुतर जेते एक उसकी मुणी पगड़ का होगा, दो होगे खागड़ तो कहने का भाव ये है कि हम इन ब्रामना नेर और पंगे पावा इसमा बहुत कुछ लिख रख्या है कि पित्रों के सराद ने का लाजब तो या तो दो ब्रामन हो या चार हो छै हो आठ हो दस हो ऐसे जबाने चीए और उत्र ममू हो, उनका पूरब ममू हो और पूतां के कड़ है तो उनके फिर एक, तीन, ऐसे पांट, साथ, यानि जो दो से भागना हो वो हो अब प्रमातमा इजिसमा सपस्ट कर रख्या है कि एक योगी, एक अजार ब्रामन हो बोजन के सराद में बोजन करने वाड़े और उनके सामने एक योगी हो योगी कौन होता है? गीता जिद्ध धै नमबर दो के स्लोक नमबर त्रेपनवा है कहा कि अर्दू जब तेरी गुधी बिन-बिन परकार से भरमित करने वाले बिन-बिन परकार के वजनों से हट कर एक परमातम ततों के एक परमातमा के उपर सत्थिर हो जागी तब तो तू योग को पराप्त होगा अर्था तब ततो भगत बनेगा यानि सास्तर अनोकुल सादक होगा क्सू तो जब तो